Good morning 7th class students. आज हम अपने चैप्टर सिक्स के टॉपिक फॉरेस्ट को कंटिन्यू करते हैं। हमारा चैप्टर था natural vegetation and wild life. कल हमने इसकी जनरल इंट्रोडक्शन पढ़ा कि वेजिटेशन क्या है, इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, और हमने नेचुरल वेजिटेशन को थ्री ब्रॉड कैटेगरीज में कैटेगराइज किया था। तो जो पहला कैटेगरी थी वो थी फॉरेस्ट, सेकंड ग्रासलैंड और सर्प। तो सबसे पहले हम फॉरेस्ट के बारे में रीड करेंगे बेटा। फॉरेस्ट में जंगल, जंगल में एक है ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। सदाबहार से समझ में आ रहा है आपको कि कभी भी इनकी पत्तियाँ पूर्ण रूप से एक साथ नहीं गिरती हैं, तो ये सदाबहार वन कहलाते हैं। ये जो फॉरेस्ट हैं इनको ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट भी कहा जाता है। और जो थिक फॉरेस्ट हैं अकर इन द रीजन्स, ये कौन से क्षेत्र में होते हैं बेटा? नियर द इक्वेटर, विषुवत रेखा के पास, और क्लोज टू द ट्रॉपिक और ट्रॉपिक्स के पास, जैसे tropic of Cancer, tropic of Capricorn, इनके पास पाए जाते हैं ये ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट। जो आ, ये जो रीजन है बेटा वो हॉट होता है और रिसीव करता है हैवी रेनफॉल। गर्म होता है, विषुवत रेखा पे क्या होती है, सूरज की किरणें बेटा सीधी पड़ती हैं, तो ये हॉट रीजन कहलाता है और यहाँ वर्षा भी अधिक होती है थ्रू आउट द ईयर, पूरे साल। As there is no particular dry region, यहाँ पे कोई भी ड्राई सीजन नहीं होता है। The tree do not shed their leaves, और जो पेड़ हैं वो भी अपनी पत्तियाँ नहीं शेड करते हैं, यानी गिराते हैं। अब आप पहले इस पेज का do you know the tropical evergreen forest देख लीजिए। हरे भरे वन हैं, घने वन हैं। जो ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट है ब्राज़ील के, इन्यूमरियस हैं, that is the, it is like the lungs of the earth. इसको क्या कहते हैं बेटा? uh, पृथ्वी की लंग्स यानी फेफड़े कहा जाता है। ब्राज़ील के जो ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट है उनको लंग्स ऑफ द अर्थ कहा जाता है। क्यों कहा जाता है बेटा इसे? देखिए, जो एवरग्रीन फॉरेस्ट है like the lungs of the earth, क्यों? The way lungs provide oxygen, फेफड़े क्या करते हैं बेटा, हमारे शरीर को ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं। इसी तरीके से जो ये ब्राज़ील के ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट है ये अर्थ पे ऑक्सीजन को प्रोवाइड करते हैं। इन द सेम वे जो फॉरेस्ट प्रोवाइड करते हैं ऑक्सीजन को एटमॉस्फेयर में और मेंटेन it appropriate balance, और फिर संतुलित बना, संतुलन बनाए रखते हैं प्रकृति में। तो अब समझ में आया, एक क्वेश्चन हमने इसमें देखा कि लंग्स ऑफ द अर्थ कहा जाता है ब्राज़ील के ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट को, क्योंकि जैसे लंग्स हमारे शरीर को ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं वैसे ये अर्थ को ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं और बैलेंस बनाए रखते हैं। नेक्स्ट पेज देखिए बेटा अपना।
This is a reason, यही कारण है बेटा they are called the evergreen. कौन सा कारण बेटा? देखिए यहाँ पे वर्षा होती है और हॉट टेम्परेचर होता है, साथ में पूरे साल वर्षा होती है, कभी भी ड्राई रीजन नहीं होता है और जो ट्रीज़ हैं वो अपनी लीव्स को शेड नहीं करती हैं, तो यही कारण है कि ये एवरग्रीन रहते हैं, हरदम सदाबहार रहते हैं। जो थिक कैनोपीज हैं इसकी, closely shaped tree do not allow the sunlight to penetrate inside the forest. बेटा ध्यान से देखिए, जो मोटे कैनोपीज हैं इसके, जो पत्तियों के ऊपर के जो टहनियाँ हैं पेड़ की, वो क्लोजली हैं, यानी बहुत पास पास हैं ये पेड़, तो ये अलाउ ही नहीं होता है कि सनलाइट जो है वो फॉरेस्ट के अंदर जा सके डे टाइम में भी। जो हार्डवुड है ट्रीज़ हैं, जैसे रोज़वुड है, इबोनी है, महागोनी है और कॉमन हेयर, यहाँ पे ये सामान्य है। हार्डवुड कठोर जो लकड़ी के पेड़ हैं, रोज़वुड, इबोनी और महागोनी, ये पेड़ों के नाम है बेटा, ये यहाँ पाए जाते हैं। अब आप देखो डू you know, anaconda का नाम सुना है, सभी ने सुना है बेटा, वर्ल्ड का लार्जेस्ट स्नेक है, विश्व का सबसे बड़ा स्नेक है जो पाया जाता है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में, और ये किल करता है और ईट करता है एक लार्ज एनिमल जैसे क्रोकोडाइल। आप ध्यान से देखिए, क्रोकोडाइल जैसे जानवर को भी ये मार देता है और खा लेता है, इतना बड़ा होता है एनाकोंडा। और एनाकोंडा लीव करता है रिवर्स के पास, लेक्स के पास, स्वेप्स और लाइक टू लीव अलोन, और अकेले रहना पसंद करता है। Water is their main escape, छुपने की जगह होते हैं बेटा पानी। स्केप मेथड है, जब वो कन्फ्रेंटेड होता है डेंजर से, जब उसको खतरा महसूस होता है तो पानी में छुप जाता है, इसलिए ये पानी वाले क्षेत्रों के पास रहता है, जैसे रिवर, लेक और स्वेप्स हैं। और एनकोंडा ईट करता है एम्फीबियंस एनिमल, दोनों जगह रहने वाले जो जानवर होते हैं, अभी अभयचारी जिसे कहते हैं, जैसे फ्रॉग है, टॉड्स हैं यानी मेंढक हैं, और मेंढक की ही प्रजाति होती है टॉड्स हैं, उन उन जैसे जानवरों को भी खाते हैं ये। एज वेल एज ये फ़िश है, कैमन है, बर्ड्स है, डक है, टर्टल है, इनको भी एनाकोंडा खाता है। तो आज आपने देखा ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट कहाँ पाए जाते हैं और इनकी विशेषता क्या है बेटा, और इनमें कौन-कौन से पेड़ पाए जाते हैं, और इसमें जो एनाकोंडा लार्जेस्ट स्नेक है वो पाया जाता है, हमने ये देखा। कल हम पढ़ेंगे बेटा ट्रॉपिकल डिडीजियस फॉरेस्ट, यानी उष्णकटिबंधीय पतझड़ीय जो वन होते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। यानी आप पिक्चर से ही देख लीजिए, आपने कल एवरग्रीन फॉरेस्ट का देखा था, उसमें पत्तियां ही पत्तियां थी और हरा रंग का था। इसमें देखिए ब्राउनिश कलर है और पत्तियां कम हैं, यानी ये पत्तियां झाड़ते हैं अपने बेटा। तो आ, कल हम इसके बारे में पढ़ेंगे। तो आज जो हमने पढ़ा है एवरग्रीन फॉरेस्ट उसको रीड करिएगा, और अगला जो टॉपिक है ट्रॉपिकल डिडीजियस फॉरेस्ट उसको पढ़ के आइएगा। Thank you बेटा।